सब्सक्राइब करें हमारा चैनल study test today और लेटेस्ट वीडियो के लिए इस बेल आइकन को दबाएं। हेलो फ्रेंड्स, हमारे YouTube channel study test today में आपका स्वागत है। और आज पढ़ेंगे ब्लड। ब्लड को अच्छी तरह से समझेंगे और इसका बाद में test भी लगाएंगे। और देखिए हमारा जीव विज्ञान का Chapter wise क्लास चल रहा है। जो फ्रेंड्स नए हैं प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें और हमारे चैनल में रेगुलर बने रहें।
तो हम लोग समझेंगे रक्त के बारे में। तो रक्त होता क्या इसके बारे में समझेंगे, रक्त के कितने भाग होते हैं उसके बारे में समझेंगे, रक्त का कार्य क्या होता है, मतलब सबको अच्छी तरह से समझेंगे, आप समझते चलिएगा। तो रक्त क्या होता है? तो रक्त तरल संयोजी ऊतक होता है और मानव शरीर में रक्त की मात्रा शरीर के भाग भार के, यहाँ पे फ्रेंड भार रहेगा, भार की लगभग सात से आठ परसेंट होती है। तो ध्यान से समझते चलिए आप लोग, मानव शरीर में रक्त की मात्रा शरीर के भार की लगभग सात से आठ परसेंट होती है। और जो रक्त होता है, जो ब्लड होता है, वह क्षारीय विलयन होता है। रक्त जो होता है वो क्षारीय विलयन होता है, जिसका पीएच मान सेवन पॉइंट फोर होता है, जिसका पीएच मान होता है सेवन पॉइंट फोर। ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सबको समझते चलिए आप लोग। आज स्वस्थ मनुष्य में पाँच से छः लीटर ब्लड होता है। स्वस्थ मनुष्य में पाँच से छः लीटर ब्लड होता है। अब महिलाओं में पुरुषों की अपेक्षा एक बटा दो कम रहता है, आधा लीटर ब्लड कम होता है। और जो ब्लड होता है वो दो प्रकार के होते हैं। जैसे जो ब्लड होता है उसमें दो पदार्थ, दो प्रकार के पदार्थ पाए जाते हैं। रक्त में दो प्रकार के पदार्थ पाए जाते हैं। तो पहला होता है प्लाज्मा और दूसरा रुधिराणु। तो प्लाज्मा के क्या कार्य होते हैं सबसे पहले इसको समझेंगे, उसके बाद रुधिराणु का कार्य क्या होता है सब उसके बाद इसको समझेंगे। तो प्लाज्मा के कार्य क्या होता है? जो प्लाज्मा होता है यह रक्त का अजीवित तरल भाग होता है। रक्त का अजीवित तरल भाग होता है जो प्लाज्मा होता है। और जो प्लाज्मा होता है यह हल्के पीले रंग का होता है। जो प्लाज्मा होता है ना यह हल्के पीले रंग का होता है। और रक्त का लगभग सिक्सटी परसेंट प्लाज्मा ही होता है। सबसे इम्पोर्टेंट जो question यहाँ से बनने का चांस ज़्यादा होते हैं। और प्लाज्मा में नाइन्टी परसेंट जल होता है।
सेवन परसेंट प्रोटीन होता है, और पॉइंट नाइन परसेंट लवण होता है, और पॉइंट वन परसेंट ग्लूकोज होता है। यहाँ पे ग्लूकोज हो जाएगा फ्रेंड, टाइपिंग में मिस्टेक हो गई होगी। और जो शेष पदार्थ होते हैं वो बहुत कम मात्रा में, बस थोड़े थोड़े बहुत कम मात्रा में पाए जाते हैं जो शेष पदार्थ होते हैं। और जो प्लाज्मा के कार्य क्या होते हैं, तो प्लाज्मा के कार्य क्या होते हैं, तो पचे हुए भोजन एवं हार्मोन का शरीर में जो संवहन होता है वो प्लाज्मा के द्वारा ही होता है। जो पचे हुए भोजन एवं हार्मोन का जो शरीर में संवहन होता है वो प्लाज्मा के द्वारा ही होता है। आज जो सबसे इम्पोर्टेंट है, जो फाइब्रिनोजन, प्रोथ्रोम्बिन, ग्लोब्यूलिन आदि प्रमुख प्रोटीन है, प्लाज्मा में ही मिलते। कभी-कभी एग्जाम में पूछता है कि मिलते कहाँ हैं, तो फाइब्रिनोजन जो होता है वो प्लाज्मा में ही मिलते हैं, सब प्रोटीन होते हैं। और इनका जो कार्य होता है आगे समझेंगे और अच्छे से समझते चलिएगा, पूरे कॉन्सेप्ट के साथ आप लोगों को हम बता रहे हैं।
तो अब समझेंगे रुधिराणु के बारे में। तो रुधिराणु क्या होता है इसके बारे में समझेंगे और इसका कार्य क्या होता है। तो रुधिराणु जो होता है वो मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और रक्त प्लेटलेट्स। तो आरबीसी, आरबीसी को लाल रक्त कणिकाएँ या इरिथ्रोसाइट भी कहा जाता है और डब्ल्यूबीसी, डब्ल्यूबीसी को श्वेत रक्त कणिकाएँ या ल्यूकोसाइट भी कहा जाता है। और तीसरा जो होता है रक्त प्लेटलेट्स या थ्रोम्बोसाइट। तो तीनों को अच्छी तरह से अभी समझेंगे। तो अब पढ़ेंगे आरबीसी, लाल रक्त कणिकाएँ। और हमारा वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। तो हम लोग समझेंगे आरबीसी, लाल रक्त कणिकाएँ, जिसको इरिथ्रोसाइट भी कहते हैं। तो इसको इरिथ्रोसाइट को ध्यान से देख लीजिएगा कि आरबीसी को इरिथ्रोसाइट भी कहते हैं। जो आरबीसी का निर्माण होता है वो अस्थिमज्जा, जिसको बोन मैरो भी कहते हैं। तो आरबीसी का जो निर्माण होता है अस्थिमज्जा में होता है, जिसमें protein, iron, vitamin B twelve, folic अम्ल होता है और आरबीसी के निर्माण में सहायक होते हैं। और जो आरबीसी का जीवन काल होता है 120 दिन होता है। जितने भी हैं सब इम्पोर्टेंट हैं। और आरबीसी की जो मृत्यु होती है यकृत और प्लीहा में होती है।
देखिए आरबीसी का जो निर्माण था अस्थि मज्जा में, आ जो आरबीसी की मृत्यु हो रही है यकृत और प्लीहा में, इसलिए यकृत और प्लीहा को कब्रगाह, कब्रिस्तान कहा जाता है। तो कभी एग्जाम में question बनता है कि आरबीसी का कब्रिस्तान किसको कहते हैं, कब्रगाह किसको कहते हैं, तो यकृत और प्लीहा को। तो सबको अच्छे से याद कर लीजिएगा, वीडियो को एक बार दो बार जरूर देख लीजिएगा। और, और आरबीसी में हीमोग्लोबिन होता है, जिसमें हीम नामक रंजक एक पदार्थ होता है वो पाया जाता है। इसके कारण रक्त का रंग लाल होता है। और सबसे इम्पॉर्टेंट होता है कि आरबीसी की संख्या किससे मापी जाती है, तो आरबीसी की संख्या जो मापी जाती है हीमोसाइटोमीटर से मापी जाती है। आरबीसी की संख्या जो होती है हीमोसाइटोमीटर से मापी जाती है। और आरबीसी का मुख्य जो कार्य होता है, आरबीसी का जो मुख्य कार्य होता है, जो शरीर में प्रत्येक कोशिकाओं में ऑक्सीजन पहुंचाना, जो शरीर में ऑक्सीजन पहुंचाने का कार्य करते हैं वो आरबीसी ही होती हैं, और कार्बन डाइऑक्साइड का वापस लाना। तो इसका ये आरबीसी का इतना सब महत्वपूर्ण थे। तो अच्छे से वीडियो को एक बार दो बार ज़रूर देख लीजिएगा, ज़रूर देख लीजिएगा। और जब हीमोग्लोबिन की मात्रा कम हो जाती है तो एनीमिया रोग हो जाता है। तो इसको ध्यान से देख लीजिएगा कि हीमोग्लोबिन का जब मात्रा कम हो जाती है तो एनीमिया रोग हो जाता है। तो आप समझेंगे डब्ल्यूबीसी के बारे में। तो डब्ल्यूबीसी होता क्या है, तो श्वेत रक्त कणिकाएं, डब्ल्यूबीसी को ल्यूकोसाइट भी कहा जाता है, डब्ल्यूबीसी को ल्यूकोसाइट भी कहा जाता है। और जो डब्ल्यूबीसी का कार्य होता है, जो मुख्य कार्य होता है, वो शरीर को रोगों के संक्रमण से बचाने का जो कार्य करते हैं वो डब्ल्यूबीसी ही होते हैं। और जो इनका जो डब्ल्यूबीसी का निर्माण होता है वो अस्थि मज्जा में होता है, जिसको बोन मैरो भी कहते हैं। और कभी-कभी जो होता है डब्ल्यूबीसी का निर्माण वो यकृत और प्लीहा में भी हो जाता, हो जाता है। तो ध्यान से देख लीजिएगा। और आरबीसी का भी निर्माण अस्थि मज्जा में हो रहा था और डब्ल्यूबीसी का भी निर्माण अस्थि मज्जा में हो रहा है। और इसका जो जीवन काल है दो से चार दिन का होता है। और जो इसका मृत्यु रक्त में, ब्लड में ही हो जाता है। जो डब्ल्यूबीसी का जो मृत्यु होता है वो ब्लड में ही हो जा रहा, हो जाता है। और जो आरबीसी था उसका मृत्यु प्लीहा और यकृत में हो जा रहा था, और डब्ल्यूबीसी का मृत्यु रक्त ब्लड में ही हो जाता है। तो अच्छे से हमारा उम्मीद है कि अच्छे से समझ गए होंगे आप।
तो आप समझेंगे रक्त प्लेटलेट्स के बारे में, जिसको रक्त बिंबाणु भी कहते हैं या थ्रोम्बोफाइट भी कहते हैं। तो कंफ्यूज फ्रेंड्स आप लोग मत होइएगा, सबको अच्छे से समझ लीजिएगा। और जो रक्त प्लेटलेट्स होता है, इसका निर्माण जो होता है अस्थि मज्जा में होता है, जिसको बोन मैरो भी कहते हैं। और जो रक्त प्लेटलेट्स का जीवन काल होता है तीन से पाँच दिन का होता है। और जो इसकी मृत्यु होती है रक्त प्लेटलेट्स की, वो प्लीहा में ही हो जाती है। तो अच्छे से समझते चलिए आप लोग। और जो इसका मुख्य कार्य होता है रक्त प्लेटलेट्स का, रक्त का थक्का बनाने में मदद करता है। सबसे इम्पोर्टेंट है कि रक्त को थक्का बनने में मदद करता है। और एक एग्जाम में question जरूर आपको देखने को मिल जाएगा कि रक्त में फाइब्रिनोजन नामक एक प्रोटीन पाया जाता है जो रक्त को जमने में मदद करता है। रक्त को जमने में मदद करता है फाइब्रिनोजन एक प्रोटीन होता है। और रक्त में हेपारिन नामक प्रोटीन पाया जाता है जो रक्त को जमने से रोकता है। तो दोनों को अच्छी तरह से समझ लीजिएगा। एक है रक्त, ये जो रक्त को जमने में सहायक होता है फाइब्रिनोजन, और एक रक्त को जमने से रोकता है वो हेपारिन होता है। और डेंगू ज्वर के कारण जो होता है मानव शरीर में रक्त प्लेटलेट्स की कमी आ जाती है। तो आप समझेंगे रक्त समूह ब्लड ग्रुप के बारे में। तो ब्लड ग्रुप के बारे में अच्छी तरह से समझेंगे। तो ब्लड ग्रुप की खोज कार्ल लैंडस्टीनर एक वैज्ञानिक थे, वही किए थे। और एंटीजन के आधार पे मनुष्य में चार प्रकार के ब्लड पाए जाते हैं, ए, बी, ए बी और ओ। और हम लोग समझेंगे कौन से ग्रुप वाले व्यक्ति किसको रक्त दान कर सकता है। और जो ब्लड ग्रुप ए वाला होता है ओ, ए तथा ए बी को रक्तदान कर सकता है। मतलब दो लोगों को ब्लड ग्रुप ए वाला रक्तदान कर सकता है, ए को कर सकता है और ए बी को कर सकता है। आज जो ब्लड ग्रुप बी वाले होते हैं वो बी को तथा ए बी को रक्त दान कर सकते हैं। ए बी जो ब्लड ग्रुप ए बी वाले होते हैं वो बी को और ए बी को रक्त दान कर सकते हैं। आज जो ब्लड ग्रुप ए बी वाले होते हैं जिसको सर्वग्राही कहते हैं, इसको ए बी को सर्वग्राही भी कहते हैं। ये किसी भी वर्ग का रक्त प्राप्त कर सकता है। जो ए बी होता है वो किसी भी वर्ग का रक्त प्राप्त कर सकता है, किंतु ए बी के व्यक्ति को ही रक्तदान कर सकता है। यह जो ए बी होता है वह केवल ए बी वाले व्यक्ति को ही रक्तदान कर सकते हैं। और जो ओ होता है, जो ब्लड ग्रुप ओ होता है, इसको सर्वदाता भी कहते हैं। तो ध्यान से समझ समझ लीजिएगा। और जो ब्लड ग्रुप ओ वाले होते हैं
इसको यह किसी भी वर्ग को रक्त दान कर सकता है, परंतु केवल ओ से ही रक्तदान प्राप्त कर सकता है। जो ब्लड ग्रुप ओ वाले होते हैं वह केवल ओ से ही रक्त प्राप्त कर सकते हैं। तो हमारा उम्मीद है आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। तो एक बार दो बार वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा और हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। और हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का।